हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। आज इस नाश्ते को हम मसूर दाल और सोयाबीन से बनाएंगे। घर के ही कुछ सामान से आसानी से इस नाश्ते को बना सकते हैं। ये खाने में टेस्टी तो लगती ही है, साथ में बनाना भी ईजी है। तो फिर देर किस बात की, चलते हैं बनाते हैं। ये नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले लेना है एक कप सूजी। अब इस सूजी में हमें डालना है नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ती और चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स के जगह आप लाल मिर्ची को भी कूट के डाल सकते हैं। अब सूजी में इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स हो गया। अब इस सूजी में आधा कप पानी डालेंगे। एक कप सूजी में आधा कप पानी डालना है। अब पानी डाल के अच्छी तरह से सूजी को मिक्स कर लेंगे। सूजी को सख्त आटा की तरह गूंथना है। अब इस तरह से हमने डो रेडी कर लिया। अब इसे ढक के आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। अब लेना है एक कप मसूर की दाल। मसूर की दाल को हमने एक घंटा के लिए भिगो के रखा था। साथ में ही हमने लिया है एक कटोरी सोयाबीन, जिसको हमने गर्म पानी में अच्छी तरह से उबाल लिया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। इस तरह से उबाल लेना है। अभी मसूर दाल और सोयाबीन को पीसना है। उसके लिए एक मिक्सी का जार में दोनों को डाल देंगे, मसूर दाल को और सोयाबीन को, और पीस लेंगे बिना पानी डाले। अब ये सोयाबीन और मसूर दाल अच्छी तरह से पीस चुका है। हल्का सा दानेदार ही रखना है, बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करना है। अब लेंगे एक पैन। एक पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। अब इस तेल में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अब ये जीरा क्रैकल हो गया। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पेस्ट की जगह आप आसानी से कूट के भी ले सकते हैं। आज मैं यहाँ पे अदरक और लहसुन को ग्रेट करके ली हूँ। अब इस अदरक लहसुन को हमें भूनना है एक मिनट के लिए कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अदरक लहसुन अच्छी तरह से भून चुका है, इसका कच्चापन ख़त्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको हमने छोटे में कट किया है। अब इस प्याज को हमें भूनना है दो मिनट के लिए। अभी प्याज भुन चुका है, कलर चेंज हो गया। अब इसमें डाल देंगे आधा कटा हुआ टमाटर। टमाटर आप एक पीस भी डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे एक उबला हुआ आलू। उबला हुआ आलू इसलिए डाल रहे हैं कि इससे अच्छा बाइंडिंग और टेक्सचर आएगा। साथ में ही डाल देंगे जो हमने पीस के रखा था दाल और सोयाबीन को, उसे। बस अब इसे मिक्स कर लेंगे एक बार अच्छी तरह से। अब इसे हमें पाँच से सात मिनट तक भूनना है, जब तक पूरा अच्छी तरह से दाल का पानी सूख नहीं जाता है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में ही डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें डालना है एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, साथ में ही डाल देंगे एक चम्मच सांभर मसाला। सांभर मसाला ज़रूर से डालें, सांभर मसाला से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आता है। यदि आपके पास सांभर मसाला नहीं है तो इसकी जगह आप पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हैं। अब मसाला डाल के हम फिर से भूनेंगे इसे।
अभी मसाला पूरी अच्छी तरह से भून चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। ऑफ करके अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। धनिया से अच्छा फ्लेवर और टेस्ट दोनों आता है। साथ में ही डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस अब ये मसाला बन के रेडी हो गया। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अभी सूजी भी पूरी अच्छी तरह से फूल चुका है, एकदम अच्छा सख्त डो की तरह हो गया है। अब एक छोटे साइज़ का लोई लेंगे। अब इस सूजी से एक बड़े साइज़ का लोई बनाएँगे। जितना बड़ा हम लोग पराठा बनाते हैं ना, बस उसे थोड़ा सा बड़ा। अभी देखिए इतने बड़े साइज़ का हमें ने लोई लिया है। अब इस तरह से गोल कर लेंगे। अब इस सूजी के लोई को बेलना है। ये सूजी के रहने के कारण इसमें तेल भी नहीं लगता है बेलने टाइम और ना ही सूखा आटा लगता है, बिल्कुल भी बेलन में चिपकता नहीं और आसानी से आप बेल सकते हैं इसे। अब हमने एक बड़े साइज़ का बेल लिया है, थोड़ा सा मोटा ही हमने रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अब आप देख सकते हैं इतना मोटा रखा है हमने। अब जो हमने स्टफिंग बना के रेडी किया है उस स्टफिंग को इस तरह से लंबे में करेंगे और इस तरह से जो हमने रोटी बेल के रखा है उसके ऊपर रख देंगे इस तरह से। बस अब एक साइड से रोल करते जाएँगे। बस इस तरह से सावधानी से आप रोल करें, आसानी से रोल हो जाएगा। अब हल्का हाथ से प्रेस करके फिर एक बार रोल कर देंगे। अब ये रोल हो गया है, अब इसे हम कट कर देंगे। अब इतने बड़े-बड़े साइज़ में ही हमें रखना है। अब हमने सारे रोल को बना के रेडी कर लिया है। अब हम एक स्लरी बनाएँगे, उसके लिए एक चम्मच मैदा लेंगे। मैदा की जगह आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। बस थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से हम घोल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, गाढ़ा ही रखना है। अब एक रोल लेंगे और इस तरह से दोनों साइड से स्टफिंग की साइड बस इस तरह से डीप कर देंगे कि जब हम फ्राई करें तो ये बाहर स्टफिंग नहीं निकले। अब इसे फ्राई कर लेंगे। उसके लिए एक पैन में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो सारे रोल को इस तरह से डाल देंगे और डाल के हाई फ्लेम में इसे फ्राई कर लेंगे। अब चारों साइड से रोल को पलट पलट के फ्राई कर लेना है जब तक गोल्डन नहीं हो जाता है तब तक। अब सारा रोल फ्राई हो गया, आप देख सकते हैं गोल्डन हो गया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब ये चटपटा सा क्रिस्पी सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है और ये हेल्दी भी है, खाने में भी टेस्टी लगता है क्योंकि आज इसमें मैंने स्टफिंग में दाल और सोयाबीन स्टफ्ड किया है, तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा ये हेल्दी है। अब देख सकते हैं आप अंदर तक कितना बढ़िया स्टफिंग लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।